इस साल सावन महिने की सुरुवाद 22 जुलाई दीन सुम्बार के साथ होने जा रहा है जो बेहद सुभ माना जा रहा है इसके साथ ही सावन के पहले दीन यानि सुम्बार के दीन तीन सुभ योग का भी निर्मान हो रहा है माना जाता है कि इस सुवयोग में भगवान भोलेनाद की विदी विधान के साथ अगर सी भक्त पूजा अराधना करते हैं तो सभी प्रकार के कष्ट समाप्त हो जाएंगे और मांगी गई सारी मनो कामनाय अवस्य पुर्ण होगी वहीं पहले सुंबार के दिन भगवान भोलेनाद की किस तरह पूजा अराधना करनी चाहिए और क्या अरपन करना चाहिए जानते हैं देवगर के बैतनात मंदिर के परसिद तिर्ट प्रोहित परमोट स्रिंगारी जी से तिर्ट प्रोहित जी सावन के सुंबार के दिन अद्भूत संयोग बन रहे हैं तो जातक को किस वीदी से पूजा अराधना करनी चाहिए ताकि उनके पर भगवान सीव की किरपा बनी रहे और सभी जो भूल वस पाप हुए हैं वो समाप्त हो जाए सीव की पूजा के लिए सबसे पर्थम जो है उनको जो है सो जल से असनान कराएं जल से असनान कराने के बाद बिलपत्र चड़ाएं बिलपत्र में अगर आप राम नाम लिख के चड़ाते हैं तो अमुग फल दाई हो जाता है चुकि राम जो है सो स्वेंच सीव के उपासक है और सीव जो है सो राम के उपासक है ऐसा आया है रामस्वर एक जो तिलिंग है रामस्वर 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 जब चड़ाया जाता है तो बहुत पर्सन होते हैं असी और उसमें जल से पुझा कि जाती है और इस सब सारे वस्युने सब स्याने के समय, नमस सिभाये का जब अधिक से है सब चलाने समय शीव नमस सिवय का मन ही मन जाब करते रहें और शड़ाते रहें